Hello guys, welcome to our channel. और इस वीडियो के अंदर एक बड़ा छोटा सा नन्ना सा मुन्ना सा पाथवे है, Sorbitol pathway, जिसको पॉलीओल पाथवे भी कहते हैं। हम इसको पढ़ने जा रहे हैं। बड़ा छोटा सा है, देखना अभी खत्म हो जाएगा, अभी एक मिनट में खत्म हो जाएगा। ग्लूकोज से जो अल्कोहल बनती है उसको बोलते हैं Sorbitol या फिर पॉलीओल। इसीलिए इस पाथवे को जिसमें ये अल्कोहल इन्वॉल्व है इसको हम Sorbitol pathway या पॉलीओल पाथवे बोल देते हैं, ठीक है। ग्लूकोज कन्वर्ट होता है, ध्यान से सुनना, ग्लूकोज कन्वर्ट होता है Sorbitol में। It is the first thing. और इसके लिए एक एंजाइम रिस्पॉन्सिबल है जिसका नाम होता है एल्डोज रिडक्टेज। कौन सा एंजाइम? एल्डोज रिडक्टेज इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। और पता है बच्चों इसके लिए खास बात क्या है, ये एंजाइम की एक खास बात है, it can reduce any aldehyde sugar. And दूसरी खास बात यह है कि it is a general enzyme, मतलब ये सारी सेल्स में पाया जाता है। It is a general enzyme which is found in all cells, ठीक है। अब ये Sorbitol बन गया इस एल्डोज रिडक्टेज की वजह से। अब ये जो Sorbitol होगा ना, ये बदलेगा फ्रक्टोज में। It is converted into fructose by an another enzyme which is called sorbitol dehydrogenase, ठीक है। कौन सा एंजाइम? Sorbitol dehydrogenase, ठीक है। ये Sorbitol डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम Sorbitol को फ्रक्टोज में बदल देगा। फ्रक्टोज, अब ये फ्रक्टोज बॉडी में ही बन रही है, ये बाहर से नहीं जा, ली जा रही है। It is synthesized in body itself, right. ये बॉडी में बन रही है, बाहर से नहीं ली जा रही है। और बॉडी में कहाँ बन रही है, वेयर? बॉडी में ये बन रही है बहुत फ्यू सेल्स में। फॉर एग्जाम्पल जिनमें से एक है स्पर्म सेल। यहाँ पर स्पर्म में फ्रक्टोज की ज़रूरत होती है, है ना, एज अ फूड। तो फ्रक्टोज के अंदर ये, सॉरी स्पर्म के अंदर ये फ्रक्टोज बनता है, ठीक है, Sorbitol डिहाइड्रोजिनेज, ठीक है। अब ये नॉर्मल सा पाथवे हो गया। अब इसका क्लिनिकल सिग्निफिकेंस क्या है, क्लिनिकली कैसे इंपॉर्टेंट है? जो भी डायबिटीज़ के पेशेंट होते हैं, आप जानते हो उनके अंदर ग्लूकोज का लेवल ऑब्वियसली बड़ा ज़्यादा होगा। ग्लूकोज का लेवल ज़्यादा होगा न बोलू ना, ग्लूकोज का लेवल उनमें ज़्यादा होगा। अब ग्लूकोज का लेवल ज़्यादा होगा तो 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 देखिए, तो ये ग्लूकोज होगा, ये आप जानते हो पेरिफेरल सेल्स में तो ये मूव नहीं कर सकता, लेकिन ये कहाँ मूव कर सकता भाई? इतना ब्लड में एक्सेस ग्लूकोज हो जाएगा तो कहीं ना कहीं तो जाएगा ना, ये कहीं ना कहीं तो उसको निकाला जाएगा। तो ये ग्लूकोज चला जाता है उन सेल्स में, उन सेल्स में ये एंट्री ले लेता है जहां पर entry doesn't depend on insulin, insulin dependent entry नहीं होती, तो ये वहां उन सेल्स में पहुंच जाता है। ऐसी कौन सी सेल्स हैं ये तो बताओ, ऐसी वो वाली सेल्स हैं, वो वाली कौन सी? किडनी, नर्व, रेटिना, लेंस, यहां पर ये एंट्री ले लेता है। रेटिना, लेंस में ये एक्सेस ग्लूकोज पहुंच जाता है, ठीक है।
अब ग्लूकोज एक्सेस हो गया तो ये एंजाइम है एल्डोज रिडक्टेज, इसके बारे में तो मैंने बताया था ना कि ये ऑल सेल्स में प्रेजेंट होता है, एक जनरल एंजाइम होता है। तो एल्डोज रिडक्टेज जब सारी सेल्स में मिल जाएगा तो ग्लूकोज को ये एल्डोज रिडक्टेज जो इनमें रेटिना, लेंस, इन सब में ये एक्स्ट्रा ग्लूकोज एंटर हो रहा है, इसको ये एल्डोज रिडक्टेज Sorbitol में बदल देगा। और Sorbitol का आगे जो कन्वर्जन होता है ना, ये Sorbitol डिहाइड्रोजिनेज की प्रेजेंस में ये फ्रक्टोज बनता है, ये वाला जो कन्वर्जन है ना, ये इस केस में नहीं होगा, ठीक है। ये Sorbitol के आगे वाली ये जो प्रोसेस है ये नहीं होती है यहाँ पर, क्योंकि ये एंजाइम है Sorbitol डिहाइड्रोजिनेज, ये नहीं होता है इन जगहों पर, रेटिना, लेंस, किडनी यहाँ पर, ठीक है। तो अब जब ये Sorbitol फ्रक्टोज में आगे नहीं बदल रही है तो Sorbitol एक्सेस होने लगेगी, Sorbitol का डिपोजिशन होने लगेगा, हाँ के ना, Sorbitol का डिपोजिशन होने लगेगा, Sorbitol एक्सेस हो जाएगा। And this sorbitol is a hygroscopic alcohol, and because of this sorbitol deposition, excess sorbitol, Snow flake cataract हो जाता है। Snow Flake cataract ये चीज हो जाती है, Snow Flake cataract. तो जो पेशेंट जिनके अंदर डायबिटीज होता है उनमें ये Snow Flake cataract भी, ये वाला मोतियाबिंद भी देखा जाता है, क्योंकि ग्लूकोज इन्हीं सेल्स में तो एंटर कर रहा है, रेटिना, लेंस वगैरह इनमें, ठीक है। अब ऐसा देखा गया रिसर्च में कि ये Sorbitol जो है इसी कारण, इसी के एक्सेस होने के कारण जो डायबिटीज़ के पेशेंट्स में रेटिनोपैथी, न्यूरोपैथी होती है वो इसी Sorbitol के कारण होती है। तो जो ड्रग कंपनीज हैं they are working on the drugs जो कि इस एल्डोज रिडक्टेज को ख़त्म कर सकें। यहीं पे अगर इसको ख़त्म कर देंगे तो ग्लूकोज आगे Sorbitol में नहीं बदलेगा, तो कुछ चीज़ें कम करी जा सकेंगे, ठीक है। ऐसा कोई ड्रग अभी तक नोन नहीं है, लेकिन इस पर रिसर्च चल रही है, बन जाएगा very soon in the future, ठीक है। तो ये यहीं पर अपना Sorbitol pathway खत्म होता है। तो मिलते हैं next वीडियो में with a new topic. Till then take care, bye bye.